साथियों मन की बात के सुरूताओं को मैं करनाटका के गड़त जिले में रहने वाले कवेम श्री जी के बारे में भी बताना चाहता हूँ कवेम श्री दक्षिण में करनाटका की कला संस्कृति को पुरनर जीवित करने के मिशन में पिछले पचीस वर्सों से अनवरत लगे हुए हैं आप कल्पना कर सकते हैं कि उनकी तपश्या कितनी बड़ी है पहले तो वो होटल मेनेजमेंट के प्रोफेशन से जुड़े थी मंच बनाया यह मंच आज करनाटका के और देश विदेश के कलाकारों के कई कारकम आविजित करता है इसमें लोकल आर्ट और कल्चर को प्रमोट करने के लिए कई इनोवेटिव काम भी होते हैं साथियों अपनी कला संस्कृति के प्रति देश वास्यों के उच्छा अपनी विरासत पर गर्व की भावना का ही प्रकटी करना है हमारे देश में तो हर कौने में ऐसे कितने ही रंग बिखरे हैं हमें भी उन्हें सजाने सभारने और समरक्षि करने के लिए निरंतर काम करना चाहिए है। मैरे प्यारे देश्वास्यों देश के अनेक शेत्रों में बांस से अनेक सुंदर और उप्योगी चीजे बनाई जाती हैं। विशेस रुप से आदिवासी क्षेत्रों में बांस के कुशल कारीगर कुशल कलाकार है। जब से देश्ट ने बैंबू से जुड़े अंगरीजों के जमाने के कानूनों को बड़ला है। इसका एक बड़ा बाजार तयार हो गया है। कुर्शी, चायदानी, टोकरिया और ट्रे जैसी चीजे खुब लोगप्रिय हो रही है। यही नहीं ये लोग बैंबू गास से खुबसुरत कपड़े और सजावड की चीजे भी बनाते हैं। इससे आदिवासी महराओं को रोजगार भी मिल रहा है और उनके हुनर को पहचान भी मिल रही है। साथियों करनाटका के एक दमपती सुपारी के रेशे से बनी कई यूनिक प्रोडक्स इंटरनेशनल मार्केट तक पहुचा रहे हैं। करनाटका में शिवमोगा में ये दमपती हैं। स्रिमान सुरेश और उनकी पत्नी स्रिमती मैथिली। ये लोग सुपा चीजे बना रहे हैं। इसी रेशे से बनी चपले भी आज खुब पसंद की जा रही हैं। उनके प्रोडक्स आज लंदन और यूरोप के दूसरे बाजारों तक में बिक रहे हैं। यही तो हमारे प्राकृतिक संसाधरों और पारमपारिक हुनर की खुबी हैं। जो सब को पसंद आ रही है। भारत के इस पारमपारिक ज्यान में दुनिया सस्टेनेबल फ्यूचर के रास्ते देख रही हैं। हमें खुद भी इस दिशा में जादा से जादा जागरुख होने की जरूत है। हम खुद भी ऐसे स्वदेशी और लोकल प्रोडक्त इस्तेमाल करें और बड़ी संख्या में लोगों का भविश्य भी उजवल होगा।